गुरु हैं, उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी हैं। एक आध्यात्मिक गुरु एक योगी को, जो कि मुख्यमंत्री भी है, किस तरह से देखता है?
मुझे तो बड़ी खुशी है कि किसी प्रदेश का, जिस प्रदेश में हम रहते हैं उस प्रदेश का मुख्यमंत्री साधु है। मैं तो चाहता हूं देश का प्रधानमंत्री भी साधु होना चाहिए एक दिन।
आप योगी आदित्यनाथ को प्रधानमंत्री देखना चाहते हैं?
मैंने तो ये भी कुछ भी नहीं कहा, मैंने तो कहा कि मैं तो चाहूंगा कि प्रधानमंत्री भी साधु हो।
ज्ञानवापी में क्या है? शिवलिंग फव्वारा, क्या लगता है आपको?
हम्म, ये बड़ा खतरनाक सवाल है। मैं तो कण कण में परमात्मा देखता हूं, मुझे तो हर जगह शिव ही नजर आता है। और ये मामला अदालत के विचाराधीन है। किसी भी हिंदू से पूछो कि वहां क्या है तो वो तो कहेगा महादेव, हर हर महादेव।
अच्छा, इसका जिक्र हुआ है।
लेकिन इसका फैसला अदालत करेगी। हम सब जानते थे कि भगवान श्री राम का जन्म अयोध्या में हुआ, अयोध्या श्री राम की जन्मभूमि है, लेकिन अदालत में केस चला, परिस्थितियां ऐसी हुई कि सैकड़ों साल केस चला, अंततोगत्वा फैसला आया।
अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं। नारे लगते हैं अयोध्या हुई हमारी, काशी मथुरा की बारी, इस पर आपका क्या कहना है?
मुझे लगता है कि ये सद्भावना को बिगाड़ने वाले नारे हैं।
आप कहते हैं मैं सावरकर का सम्मान करता हूं, लेकिन rahul gandhi उन्हें कायर बताते हैं।
देखिए, देश की आजादी की लड़ाई में अगर किसी व्यक्ति ने एक दिन भी जेल काटी है, वो हमारे लिए फ्रीडम फाइटर है। सावरकर जी ने तो कई साल जेल में बिताए, वो भी काला पानी, बड़ी यातनाएं उनको दी गई। तो जिस देश के किसी भी व्यक्ति ने अगर देश की आजादी की लड़ाई में यातनाएं सही हैं तो मैं उसका सम्मान करता हूं। ये मेरा, मेरा अपना विषय है। अगर कोई सावरकर जी के खिलाफ कुछ बात करता है तो मैं उससे सहमत नहीं हूं।
आपने akhilesh yadav को लेकर कहा था कि मुख्यमंत्री रहते हुए कल्कि मंदिर के निर्माण पर उन्होंने रोक लगा दी और हिंदुओं की आस्था को उन्होंने ठेस पहुंचाई।
तो मैंने गलत कहाँ कहा? जब श्री कल्कि भगवान का मंदिर बन रहा था हमारे यहाँ, श्री कल्कि अवतार का जो जिक्र है वो पुरा-, पुराणों में है। भगवान विष्णु के दस अवतार का जिक्र है, जिसमें अंतिम अवतार, दसम अवतार जो है वो कल्कि भगवान के रूप में धरती पर आएंगे। और ये मैं नहीं कह रहा, ये तो स्कंद पुराण, भविष्य पुराण, कल्कि पुराण और श्रीमद् भागवत में इसका उल्लेख है कि भगवान का सातवां अवतार राम थे, आठवां कृष्ण है, नवां बुद्ध हैं, दसवें कल्कि के रूप में आएंगे। और ये श्रीमद् भागवत का श्लोक है, संभल ग्राम मुखस्य ब्राह्मणस्य महात्मना भवने विष्णु यशस्य कल्कि प्रादुर्भविष्यति। भगवान का अंतिम अवतार कल्कि के रूप में संभल जग, संभल नामक स्थान पे होगा। तो जिस संभल में भगवान का अवतार होगा उसी संभल में श्री कल्कि धाम के भीतर मंदिर अगर बन रहा है भगवान कल्कि का, तो उस पर रोक लगाने का मतलब क्या था?
क्या rahul gandhi अमेठी से चुनाव लड़ेंगे? क्या स्मृति ईरानी को वो टक्कर दे पाएंगे?
देखिए, राजनीति में चुनाव लड़ना और कहाँ से लड़ना, ये एक नेचुरल प्रोसेस है। rahul gandhi जी इस देश में जहां से चाहे वहां से चुनाव लड़ सकते हैं, जहां से चाहे चुनाव लड़ सकते हैं, और वो जहां से लड़ेंगे जीतेंगे।
क्या प्रियंका गांधी वाराणसी से चुनाव लड़ेंगी?
ये फैसला तो प्रियंका जी को करना है, लेकिन प्रियंका गांधी जी को चुनाव लड़ाने के लिए बहुत लोग कह रहे हैं।
पाकिस्तान से सीमा हैदर भारत आ गई, भारत से अंजू पाकिस्तान चली गई। इस तरह के इंसिडेंट को लेकर आपके मन में क्या आता है?
ये इश्क नहीं आसान, एक आग का दरिया है और तैर डूब के जाना है।
आपने कहा आज गांधी की आत्मा रो रही होगी, पंडित नेहरू और भगत सिंह तड़प रहे होंगे, लेकिन जयराम रमेश, दिग्विजय सिंह और कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे सब खामोश हैं।
मैं मैं मानता हूं कि जैसे नई संसद का निर्माण हुआ तो ये संसद भाजपा की नहीं है, भारत की है। पंडित नेहरू जी ने जो निर्माण किए वो अपने साथ थोड़ी ले गए, यहीं छोड़ गए। देश की धरोहर है सब ये जितना आज देख रहे हैं आप। उन्होंने राष्ट्र निर्माण में बहुत बड़ी भूमिका पंडित नेहरू की है। इंदिरा गांधी जी के समय, अटल बिहारी वाजपेयी जी के समय, नरसिम्हा राव जी के समय, मनमोहन सिंह जी के समय जितने भी निर्माण हुए हैं भारत के, तो भारत के हैं वो, उनको किसी एक पार्टी से जोड़ के देखना ठीक नहीं है। इसीलिए मैंने कहा था कि जो नई संसद बनी है तो इसको, इसको भाजपा का समझ लेना ठीक नहीं होगा।
और अब वक्त हो गया है हमारे रैपिड फायर राउंड का। एक नाम हम आपके सामने रखने जा रहे हैं, उससे संबंधित जो विचार या जो शब्द आपके जहन में आता है आपको वो कहना है। तो पहला नाम आपके सामने है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी,
महापुरुष,
CM yogi आदित्यनाथ,
जिद्दी बाबा,
शिवराज सिंह चौहान,
<laughs> मामा मारीच,
akhilesh yadav,
शरीफ इंसान,
rahul gandhi,
तपस्वी,
प्रियंका गांधी,
दमदार नेता,
असदुद्दीन ओवैसी,
सिरफिरे वकील,
कमलनाथ,
भावी मुख्यमंत्री,
राम मंदिर।
हमारे गौरव का, हमारे, हमारी आस्था का प्रतीक,
ईदगाह।
एहतराम के काबिल।
हिंदू राष्ट्र।
भारत को भारत ही रहना चाहिए।
बहुत धन्यवाद Acharya Pramod krishnam जी, आपने सभी सवालों के बेबाकी से जवाब दिए।
और उम्मीद है कि हमारे सवाल भी आपको पसंद आए होंगे और आपके जवाब जनता के दिल तक पहुंचे।
थैंक यू,
बहुत शुक्रिया आपका कार्यक्रम में जुड़ने के लिए। अगले हफ्ते फिर हाजिर होंगे एक नए खास मेहमान के साथ। तब तक के लिए हमें दीजिए इजाजत। नमस्कार।
धन्यवाद।